Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना लहसुन प्याज की बहुत ही मसालेदार और एकदम गाढ़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी। इस सब्ज़ी को हम पालक से बनाने वाले हैं और बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। एकदम नया तरीका मैं आप लोगों को बनाना बताऊंगी, कैसे पालक की आप सब्ज़ी बनाएंगे और ग्रेवी कैसे तैयार करेंगे बिना लहसुन प्याज की, वो सारी बातें और टिप्स मैं इस रेसिपी में शेयर करूँगी। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए आप सबसे पहले लेना पालक। यहाँ पर मैंने जो है 100 ग्राम पालक लिया हुआ है। बहुत ज़्यादा पालक की हमें ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ही पालक मैंने लिया है, या फिर आप चाहें तो पालक की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं जितने लोगों के लिए सब्ज़ी बना रहे हैं। मैंने जितनी सब्ज़ी बनाया है ना उतने में आराम से चार लोग खा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने मुट्ठी से एक मुट्ठी पालक लिया हुआ है। अब हमें पालक को जो है कट करना है। तो पहले जो है डंठल की तरफ मैंने हल्का सा कट कर दिया है और उसके बाद पालक को बड़े-बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे। ये मैं आपको palak ki sabji बनाने का बहुत ही बढ़िया और एकदम नया तरीका बता रही हूँ। मेरे तरीके से एक बार palak ki sabji अपने घर पे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। जिन्हें पालक नहीं पसंद है ना वो भी मांग मांग के ये सब्ज़ी खाएंगे और पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया और हमेशा इस सब्ज़ी को बनाने की डिमांड होगी। तो सारी पालक जो है मैंने कट कर लिया है। जो डंठल बचा हुआ था उसे भी मैंने कट किया है, क्योंकि इसका जो डंठल था वो सॉफ्ट था। अगर डंठल हार्ड है तो आप उसे साइड में निकाल सकते हैं। उसके बाद हमें पालक को ग्राइंड करके पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा ग्राइंडिंग जार लिया है, इसमें हम पालक डालेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करते समय आपको पानी डालने की ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी इस्तेमाल करिएगा, मतलब तीन से चार चम्मच। ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो गीली हो जाएगी पालक, इस वजह से। और पालक में ऑलरेडी काफ़ी सारा जूस रहता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला हुआ है। अब इसे हम जो है कैप लगा के ग्राइंड कर लेंगे। सब्जी बनाने के लिए हम कुछ मसाले निकाल लेंगे। तो मैंने एक चम्मच लिया है लाल मिर्ची पाउडर, क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है, सब्जी जितना स्पाइसी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से। उसके बाद मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है और साथ में लिया है मैंने यहाँ पर आधा चम्मच सब्जी मसाला। कोई भी सब्जी मसाला आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका स्वाद पसंद है, या फिर जो सब्जी मसाला आपके घर पे इस्तेमाल किया जाता है वो। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले को मिक्स करेंगे और यहाँ पर हम आधा चम्मच मसाला निकाल लेंगे। इस मसाले का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब हमें मसाले को पानी डाल के भिगाना है। तो कटोरी में जो मसाला बचा है इसमें आप थोड़ा सा पानी डालिएगा, मिक्स कर देंगे और मसाले को साइड में भीगने के लिए छोड़ देते हैं।
पालक को ग्राइंड करके मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है तो कुछ इस तरीके से जो है पालक का पेस्ट तैयार हुआ है। हमने पानी थोड़ा सा डाला था, इसीलिए ज़्यादा गीला नहीं हुआ है। इस तरीके से देखिए तैयार हुआ है। ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल भी जो है दरदरा नहीं होना चाहिए, एकदम बारीक पेस्ट हमें पालक का तैयार करना है। उसके बाद मैंने उसी ग्राइंडिंग जार को वापस लिया है और इसमें हम ग्रेवी बनाने के लिए टमाटर ऐड करेंगे। तो दो टमाटर बड़े टुकड़ों में चॉप करके इस्तेमाल किया है मैंने। उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच मूंगफली का दाना ऐड करेंगे। अगर आप चम्मच से ले रहे हैं तो एक चम्मच इस्तेमाल करिएगा और दाने के हिसाब से ले रहे हैं तो 12 से 15 जो है दाने यहाँ पर आप मूंगफली का इस्तेमाल कर सकते हैं। मूंगफली का दाना इस्तेमाल करने से ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी होती है। उसके बाद जो है तीन चार कली लहसुन की ऐड किया है मैंने और एक टुकड़ा अदरक। कैप लगाएँगे और पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से देखिए पेस्ट तैयार हो चुका है। उसके बाद मैंने ले लिया है यहाँ पर पालक का पेस्ट। इसमें ऐड करेंगे हम बेसन। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ कप बेसन इस्तेमाल किया है और इसी के साथ इसमें हम हाफ़ कप से भी आधा यहाँ पर गेहूँ का आटा इस्तेमाल करेंगे। गेहूँ का आटा डालने से जो है बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है मैंने। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। जो हमने आधा चम्मच मसाला निकाल के रखा था उसे ऐड करेंगे। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमें जो है डो तैयार करना है, तो मिक्स करते हुए आप डो तैयार कर लीजिएगा। अगर आपको गीला लगे थोड़ा सा और यहाँ पर बेसन या फिर आटा डालने की ज़रूरत हो तो आप गेहूँ का आटा डालिएगा। गेहूँ का आटा डालने से ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा और अच्छे से डो तैयार होगा। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा मुझे ज़रूरत पड़ी थी गेहूँ के आटे की, तो मैंने दो चम्मच गेहूँ का आटा इस्तेमाल किया है और इस तरीके का डो यहाँ पर मैंने तैयार किया है। डो को मैंने जो है बाउल से बाहर निकाल के हल्का सा जो है प्रेस किया है, तो इस तरीके से चिकना हो चुका है। और चिकना करने के लिए आप यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। ऑयल लगा के जब आप मैश कर देंगे तो डो एकदम चिकना हो जाता है। अब हमें डो को तीन भाग में डिवाइड कर लेना है। तो यहाँ पर बड़ी बड़ी जो है मैंने लोई तैयार किया हुआ है तीन। एक लोई लेंगे, इसे हल्का सा जो है प्रेस करके चिकना करेंगे और उसके बाद जो है हमें इसे बेलना है। तो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर आप गेहूँ का आटा छिड़काव करते हुए बेल करके बड़े साइज़ का कर सकते हैं। गेहूँ का आटा इस्तेमाल करने से चिपकेगा नहीं और आप आराम से बेल पाएंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे बेल करके तैयार किया हुआ है। आप साइज़ देख सकते हैं कि इतना बड़े साइज़ का मैंने इसे बेला हुआ है और बेलते समय मैंने दो तीन बार गेहूं का आटा इस्तेमाल किया हुआ है। जितनी पतली आप रोटी बेलते हैं उतना ही पतला हमें इसे बेल के तैयार करना है। इसे हमें गोल एकदम बेलने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे जैसा चाहें उस हिसाब से बेल सकते हैं। मैंने इसे हल्का सा जो है लंबा बेला हुआ है। उसके बाद हमें जो है इसका रोल तैयार करना है। तो हल्का हल्का सा आप इस तरीके से प्रेस करते हुए रोल तैयार कर सकते हैं। किनारे की तरफ जो है हम यहाँ पर पानी लगाएंगे। पानी लगा देने से अच्छे से चिपक जाएगा और खुलेगा नहीं। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर रोल तैयार किया हुआ है, हल्का सा प्रेस कर दिया है। रोल काफ़ी बड़ा है तो बीच से कट कर देंगे। तो इस तरीके से मैंने कट किया हुआ है।
दो लोई जो बची हुई है उसे भी इसी तरीके से बेल के और रोल तैयार कर लेंगे। आइए आप ग्रेवी बनाने की तैयारी करते हैं। तो ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रखा है, इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर दो चम्मच ऑयल इस्तेमाल किया हुआ है। दो तीन टुकड़ा मैंने तेज़ पत्ता ऐड किया है। इसमें डाल देंगे मसाला और मिक्स करेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम लो रखेंगे क्योंकि मसाले में पानी है। अगर आप हाई फ्लेम पे डायरेक्ट डाल देते हैं तो ऑयल के छींटे आने लगते हैं। मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट तक पकाएँगे। जैसे ही आप देखें कि सारा पानी निकल चुका है, ऑयल अलग अलग दिखाई देने लगा है। फिर इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। मिक्स करेंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे पेस्ट। एक बार मिक्स करेंगे। ग्राइंडिंग जार में काफ़ी सारा पेस्ट लगा हुआ है तो थोड़ा सा पानी डाल के आप उसे जो है वॉश करके डाल दीजिएगा मसाले के साथ में। तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई गिलास पानी इस्तेमाल किया हुआ है। स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम लो रखिएगा ताकि जले नहीं मसाला। फिर यहाँ पर मैंने लिया है एक रिंग, बीचों बीच में हम रिंग रखेंगे और उसके बाद जो हमने जो है बेल करके रखा हुआ था, रोल बनाया था, उसे एक मैंने जो है छेद वाली थाली में रखा है। ऊपर से रखेंगे और कवर करके इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम लो रखिएगा, लो फ्लेम पे जो है ना मसाला जलेगा नहीं। 10 मिनट के बाद मैंने कैप उठाया है और आप देख सकते हैं कि सारे रोल जो है वो अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम बाहर निकाल के रख देंगे, मसाले को मिक्स करेंगे। तो यह मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी धनिया। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बारीक चॉप की हुई हरी धनिया ऐड किया है। एक बार फिर से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हमें जो है इसमें डालना है ग्रेवी के लिए पानी। तो एक से डेढ़ गिलास आप जो है पानी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक गिलास पानी डाला है। मिक्स करेंगे। अब हमें रोल को कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आप रोल को कट कर लीजिए। तो रोल का जो टुकड़ा है आप बड़ा छोटा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक इंच की दूरी पे कट लगाया हुआ है, तो कुछ इस तरीके का रोल जो है कट होकर तैयार हो चुका है। अब हमें इस रोल को जो है ग्रेवी में डालना है। तो जैसे ही आप देखें कि ग्रेवी से हल्का हल्का सा उबाल आना शुरू हो चुका है, आप रोल को ग्रेवी में डाल दीजिएगा। गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे। वैसे तो रोल हमने भाप में पकाया हुआ है, ग्रेवी के साथ थोड़ी देर तक और पकेगा तो ग्रेवी का जो स्वाद है वो रोल के अंदर आएगा, जिससे कि सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो एक बार मैंने मिक्स किया है और फिर ढक करके इसे छः सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। थोड़ी देर के बाद मैंने कैप उठाया है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। स्वाद के लिए यहाँ पर एक छोटे चम्मच से मैंने आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। सब्जी को मिक्स कर देंगे और ये पालक की बहुत ही बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है बिना लहसुन प्याज की। आप मेरे तरीके से एक बार घर पे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा।